Welcome to all of you. Start करते हैं आज का ट्री टॉपिक। ट्री में हमने इससे पहले ट्री टर्मोलॉजी पढ़ ली थी बहुत सारी, कौन-कौन से ट्री के नोड्स होते हैं, कैसे हम लेवल्स आइडेंटिफाई करते हैं, कैसे हम हाइट फाइंड आउट करते हैं, कैसे कौन सी नोड्स होती हैं। तो ये सारी चीज़ों की जानकारी हमने इससे पहले ले ली है अपने वीडियोस में, आप देख सकते हैं। और इससे रिलेटेड हमारे जितने भी वीडियोस जा चुके हैं ट्री से रिलेटेड, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल आता है इसका, और Tree traversal के नाम से इसे हम जानते हैं। तो that is the binary tree traversal. अगर आप BinaryTree बना लेते हैं, BinaryTree आपको बनाना बहुत आसान है, जिसमें दो चाइल्ड हो, मिनिमम मैक्सिमम दो चाइल्ड हो तो वो BinaryTree कहलाता है। मिनिमम आपका ज़ीरो भी हो सकता है, वन भी हो सकता है, टू भी हो सकते हैं। तो ये BinaryTree की प्रॉपर्टी है, आप कोई भी मैक्सिमम टू चाइल्ड उसका एक कंडीशन है, तो ये देख सकते हैं BinaryTree बनाना। लेकिन जब हम BinaryTree बना लेते हैं, अगर हमारे पास कोई भी BinaryTree है, यानी आइडेंटिफाई हो गए कि अगर हमारी BinaryTree वो ट्री होगा जिसमें हमारी या तो दो नोड्स, अगर दो चाइल्ड हो सकते हैं, या एक चाइल्ड हो सकता है, या चाइल्ड ही नहीं हो सकता। तो सिंगल नोड भी आपका BinaryTree हो जाएगा, अगर एक चाइल्ड है तो भी BinaryTree हो जाएगा। तो हम देखते हैं एक फॉर एग्जाम्पल एक ट्री को कैसे हम BinaryTree से traversal करते हैं। Traversal is a technique to, एक मैनर है जिसमें हम क्या करते हैं, जिसके थ्रू हम बताते हैं कि हम कैसे हम उस ट्री को लिख सकते हैं, डिजाइन कर सकते हैं। तो तीन टाइप से पॉपुलर वेज हैं, preorder traversal, inorder traversal और postorder traversal. तो इन तीनों वेज को भी हम देखेंगे इसके साथ, और कैसे कैसे ये Preorder बनते हैं। पेपर में पूछा जाता है Preorder traversal बना के दिखाइए आप, तो कैसे हम बनाएंगे। First of all binary tree देखते हैं कि कैसे बनाते हैं। कोई भी BinaryTree आप ले सकते हैं। मान लीजिए मैं एक सिंपल BinaryTree ले रहा हूँ, that is a node A. मान लीजिए ये मैंने ए और बी लिखा, that's also the binary tree. एक root नोड हो गया और एक चाइल्ड हो गया। मान लो मैंने मैक्सिमम दो चाइल्ड हो सकते हैं, तो दैट्स द सी। तो ये भी अब BinaryTree है। मान लीजिए मैं इसे और बिगर करना चाहूँ, मैंने यहाँ पे डी बना दिया, तो ये भी BinaryTree है। दो चाइल्ड होने चाहिए हर नोड पे, या एक चाइल्ड या एक भी चाइल्ड नहीं। जैसे डी के नीचे कोई चाइल्ड नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। दैट्स द ई मैंने जोड़ दिया, जोड़ सकता हूँ नहीं, दो चाइल्ड हो गए बी के, maximum two, minimum zero. And then E के बाद एफ, और ये मैंने एक डिजाइन कर दिया सिंपल BinaryTree. ये एक सिंपल BinaryTree है, देखिएगा इसमें। अब हमें क्वेश्चन क्या आता है कि ये एक डिजाइन पैटर्न गिवन होगा हमें, और डिजाइन पैटर्न गिवन होने के साथ साथ हमें इसे traversal की फॉर्म में हमसे कहा जाएगा कि इसके traversal करके दिखाइए, preorder, inorder, postorder.
तो सबसे पहले हम देखते हैं Preorder traversal होता क्या है। अगर कोई BinaryTree है तो हम ट्रेवर्स क्या करेंगे। ट्रेवर्स का मतलब होता है विजिट ईच नोड, हमें हर नोड को विजिट करना है। तो विजिट कैसे करना है वो प्रॉपर्टी बताएगी Preorder की। और विजिट करते करते हमें सारी नोडों को आइडेंटिफाई भी करना है, सारी नोड्स पे जाना है। तो विजिट करना मतलब सारी नोड्स पे जाना। तो कैसे हम जाएंगे, तो Preorder की टेक्निक तीन टाइप के होती है। BinaryTree traversal अगर पूछा जाता है तो आप बताएंगे preorder traversal, inorder traversal देखिएगा, and post order. Preorder में क्या करते हैं, Preorder की प्रॉपर्टी कहती है कि सबसे पहले हम विजिट करते हैं root node, that is the root node, that is the first the root node, then then traverse करते हैं left tree and then traverse करते हैं फिर राइट ट्री। यानी कि पहले हमें root नोड को विजिट करना पड़ेगा, लिखेंगे हमें सब पे जाना है और उसी जाने के तरीके को हमें लिखना है, यानी वही सिस्टमेटिक मैनर हमें आ, आंसर में भी लिखना पड़ेगा। तो इसका प्रॉपर्टी आप ध्यान रख लीजिएगा, इसे आप ऐसे भी लिख सकते हैं, root, लेफ्ट और फिर राइट। ये शॉर्ट फॉर्म हो गई root left right preorder traversal के लिए। तो सबसे पहले देखते हैं root कौन सा है इसमें। सबसे पहले root ये है, आपको पता चल रहा होगा एक। तो सबसे पहले हम यहां से चलेंगे। तो इसने क्या रखा है, सबसे पहले root नोड को विजिट करना है, तो सबसे जो विजिट कर ली वो लिखते रहे, that's the visit कर लिया। अब हमने ए को विजिट कर लिया। root के बाद हमें कहां जाना है, root के बाद हमें ट्रेवर्स करना है left subtree. अब लेफ्ट देखिएगा, अगर हम पार्टीशन कर दें तो लेफ्ट ये पोर्शन और राइट ये पोर्शन, तो left subtree में आ गए हम। Left subtree में सबसे इससे नीचे आते हैं तो इस पोर्शन पे मिलता है हमें। ये भी एक तरह का क्या है, ये भी आपका क्या हो गया, root हो गया। इसके भी दो पार्टीशन हो जाएंगे, लेफ्ट और राइट। तो सबसे पहले ए के बाद बी, यानी कि सबसे पहले लेफ्ट में भी जो root होगा उसे आप लिखेंगे। एंड then अब root के, root के बाद क्या चलना है हमें, फिर से लेफ्ट चलना है। लेफ्ट में आए, लेफ्ट में देखा root ना तो लेफ्ट चाइल्ड है ना राइट चाइल्ड है, तो आपने क्या लिख लिया, ए बी डी। तो root हो गया, लेफ्ट हो गया। अब root का ए बी भी हो लिख लिया, बी भी लिख लिया, डी भी, तीनों root लिख लिया। अब राइट, इसके राइट में आ जाए तो डी का राइट क्या हो गया, ई। Then अब आप देखें इसका लेफ्ट कवर अप हो गया। अब हमें राइट में चलना है, सबसे पहले root लिखेंगे। तो root क्या है हमारे पास, इसका राइट के में सी। Then अब हमें क्या जाना है, लेफ्ट और राइट। सबसे पहले लेफ्ट, लेफ्ट में भी root देखते हैं, root है नहीं ना तो इसका लेफ्ट चाइल्ड है ना इसका राइट चाइल्ड है, तो root लिखेंगे, सी के बाद आ जाएगा आपका एफ, एफ के बाद लेफ्ट खत्म हो गया, अब राइट जी।
is the final answer. यह आपको निकालना आना चाहिए। बहुत ही बढ़िया टेक्निक है ये किसी Preorder traversal को आइडेंटिफाई करने के लिए। तो आई थिंक आपको क्लियर होगा। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और करते हैं। अभी पहले तीनों traversal देख लेते हैं। जैसे Preorder देख लिया, अब हम देखते हैं inorder traversal. Inorder traversal की क्या प्रॉपर्टी कहती है, इसी क्वेश्चन को हम inorder में करके देखेंगे। Inorder traversal, तो inorder traversal क्या कहता है, इसकी भी तीन प्रॉपर्टी, तीन स्टेप्स हैं। नंबर वन, सबसे पहले क्या करना होता है, सबसे पहले इसमें लिखते हैं inorder traversal, सबसे पहले left then root then right. यानी देखिएगा root मिडिल में आ गया, उसमें root जो था आपका फर्स्ट में था, पहले लेफ्ट, पहले आपका क्या किसमें था, फर्स्ट में था, इसमें root बीच में आ गया। तो inorder traversal हम क्या करते हैं, traverse the left subtree, तो इसे हम लिख सकते हैं traverse, firstly traverse left subtree. सबसे पहले हम left subtree देखना होगा पूरा, then root node and then traverse right subtree. अब देखिएगा सबसे पहले मैंने वही क्वेश्चन को हम दोबारा लेते हैं कि कैसे हम उस क्वेश्चन को दोबारा रिपीट कर पाए। मैं बना लेता हूँ, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन लिया है मैंने, इसीलिए ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत आसानी से बन जाता है ये क्वेश्चन। बहुत सारे क्वेश्चन कर सकते हैं इससे रिलेटेड हम आगे चल के। तो चलते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप इस पे पार्टीशन कर लिया करें। देखिएगा ये पार्टीशन करने से पता चल जाता है लेफ्ट में जाना है राइट में जाना है, किसका कौन लेफ्ट है किसका कौन राइट है, क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो जाती है। लाइन खींचने से कोई दिक्कत नहीं। आंसर में हमें कैसे हम inorder traversal को लिख पाएंगे, तो inorder traversal में सबसे पहले हमें कहाँ जाना होगा, सबके लेफ्ट में जाना होगा। तो root तो ये है, root के भी लेफ्ट इधर आ गए, फिर सबसे पहले हमें लेफ्ट में जाना पड़ेगा। तो सबसे पहले लेफ्ट में हमें क्या मिल रहा है, तो देखिएगा आपको क्या मिल रहा है, डी मिल रहा है। लेफ्ट के बाद किसका चांस आता है, देखिएगा लेफ्ट के बाद हम कहाँ जाते हैं, root पे और फिर राइट पे। अगर हम इसके पार्टीशन में देखें, इसके पार्टीशन में हम सबसे लेफ्ट में आ गए, लेफ्ट में सबसे लेफ्ट लिखा, फिर इसका root क्या हो गया, बी, और फिर इसका root के बाद राइट, राइट क्या हो गया, ई हो गया। सही है। तो ये पोर्शन आपका कंप्लीट हो गया लेफ्ट साइड का। तो लेफ्ट साइड का पोर्शन आपका देखिए, इस अगर इसमें भी देखें तो इसका left side portion complete. Then अब क्या लिखेंगे, अब हम अब हम लिखेंगे ए।
अब राइट साइड में आ जाइए। जैसे ही हम राइट साइड में आते हैं तो हम सबसे पहले कहाँ जाएंगे, राइट साइड में भी सबसे पहले हम कहाँ जाएंगे, लेफ्ट पे, क्योंकि लेफ्ट root राइट। इस पूरे ट्री में भी हमें कहाँ जाना पड़ेगा, लेफ्ट में जाना पड़ेगा, क्योंकि लेफ्ट से चलना है सबसे पहले। तो एफ फिर root C and then G. I think clear हुआ होगा। बहुत ही आसान मेथड है, आ, बहुत ही traversal बहुत ही आसान होता है, कोई दिक्कत नहीं आती और ये पेपर में ज़रूर आता है। इसे डिज़ाइन करना ऐसे ही है, पार्टीशन करके करा करें और एक आध प्रैक्टिस करेंगे तो हो जाएगा। Postorder traversal हम उसे भी डिस्कस करते हैं। हमारा जो postorder traversal है वो कैसे काम करेगा, तो उसमें भी उसकी जो प्रॉपर्टी है वो क्या कहती है, सबसे पहले हमें लेफ्ट जाना होता है, देन राइट, और फिर हमें root पे जाना है। यानी root सबसे लास्ट में मिलेगा हमें। देखिएगा इसमें root मिडिल में मिल रहा है, root कहाँ मिल रहा है, मिडिल में मिल रहा है। इससे पहले भी आप देखें inorder में root मिडिल में मिलता है, और अगर आप देखें Preorder में root कहाँ मिल रहा है हमें, root ए स्टार्टिंग में, यानी कि Preorder में हमें सबसे पहले root मिलता है, inorder में हमें बीच में root मिलता है, और post order में हमें कहाँ मिलता है root, सबसे लास्ट में मिलेगा। तो चलते हैं सबसे पहले क्वेश्चन को, वही क्वेश्चन डिजाइन करते हैं। मैं इसी क्वेश्चन को दोबारा डिजाइन करता हूं। तो हम पार्टीशन कर लें पहले ही। पार्टीशन करने से मुझे बहुत आसानी सी होती है, शायद आपको भी हो, नहीं करना कोई बात नहीं, ये डिपेंड करता है हमें। देखिए सबसे पहले हमें कहाँ जाना है ये देखिएगा। सबसे पहले आपको ट्रेवर्स करना है लेफ्ट, सबसे पहले लेफ्ट में जाना, तो ए का लेफ्ट लेफ्ट, बी का लेफ्ट ये, सबसे पहले लेफ्ट में ये आ गया, लेफ्ट में आपको मिल गया डी। सबसे पहले आपको क्या मिल रहा है, डी। लेफ्ट के बाद ये कहता है लेफ्ट, इसका लेफ्ट ये है और राइट कौन सा है इसका, ये लेफ्ट राइट फिर root. देखिएगा कैसे चलेंगे, लेफ्ट राइट और लेफ्ट राइट और root. अब लेफ्ट खत्म हो गया, अब राइट पे आ जाओ। ये इसका लेफ्ट था तो ये लेफ्ट खत्म हो गया, इसके राइट पे ये, तो लेफ्ट राइट एफ जी सी और ए, ये एक सॉल्यूशन हो गया इसका भी। तो देखिएगा ये क्वेश्चन पेपर में आपके आएगा traversal करना, और बहुत आसान से करना, और आई थिंक आपको क्लियर हुआ होगा। इस पे प्रैक्टिस क्वेश्चंस और डाल सकता हूं मैं, जल्द ही इसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी आएंगे। ये ध्यान रखिएगा, एक क्वेश्चन इसमें ये ध्यान रखिए, inorder में हमारा root कहाँ होता है, मिड में होता है। Post order में root कहाँ होता है, लास्ट में होता है। Preorder में कहाँ होता है, सबसे पहले root होता है।
तो क्वेश्चन एक, एक स्टूडेंट ने पूछा था क्वेश्चन, उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें inorder traversal, Preorder और postorder traversal बताने पड़े। तो कंटिन्यू करते हैं हम इसी टॉपिक को आगे। अगर हमें एक क्वेश्चन ये आता है कि अगर inorder दिया गया हो और Preorder दिया गया हो तो हमसे ट्री डिजाइन करने को कहता है। तो ट्री डिजाइन करना बहुत आसान है, आप भी ट्री डिजाइन कर सकते हैं। चलते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और मैं चाहूंगा एक क्वेश्चन और लेता हूं जिसका मैं inorder, Preorder और post order कन्वर्ट करके दिखा दूं। तो आपको एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, कोई भी क्वेश्चन आप, आ, चलिए नेक्स्ट सेशन में लेंगे। Thank you class for joining the session.